एक बड़ी सुन्दर कथा याद आई भागवत में है एक बार ब्रह्मा जी के पास नारजी पहुँचे है नारजी ब्रह्मा जी के पुत्र है मानसिक पुत्र सरश्टी के प्रारम में ब्रह्मा जी ने मानसिक पुत्र पैदा किये थे चत्रकुमार, चारकुमार, नारजीर, दस महाजन, इत्यादी रिशीर ये सम्मानसीक पुत्र, शत्रुपा और मनु से जो संताने पैदा हुई, ये मैथुन क्रिया से पैदा हुई इससे पहले ब्रह्माजी ने काफी चेश्टा की संसार को फुल फिल करने की भर देनी की संतानों से, मानसीक रूप से, लेकिन उससे असंबव रहा, हो नहीं सका कुछ, कुछ पैदा हुई, ज्यादा नहीं तो फिर महाजन है, उन्होंने स्रश्टी को आगे बढ़ाया, बच्चे पैदा किये लेकिन प्रथम जो मैतुन क्रिया से संतान पैदा हुई, वो मनु और सत्रूपा से हुई देहुती मनु और सत्रूपा की बेटी थी, जो मैतुन क्रिया से उत्पन हुई और भी दक्ष महाराज के पुत्र हुए, दक्ष महाराज से बहुत संतान उत्पन हुई, शंकर भगवान से, ऐसे स्रश्टी के महाजनों से संतान आगे चली देहुती माता कपिल देव भगवान जो 24 अवतारों में एक अवतार गिने जाते हैं, उनकी मा है, वो सत्रूपा और मनु की बेटी है भागवत्तम में इसका वर्णन है कि मनु और शत्रूपा से मैथुन क्रिया करने से, ये जो हम लोग सब आगे आए, मैथुन क्रिया प्रारंबुई और बच्चे पैदा होने लगे, इससे पहले ब्रह्मा जी मान से रूप से पुत्र और जो भी कुछ पुत्रियां अपने म ख्यान में मगन रहते हैं, मैं प्रत्वी लोग पर गया था, वह मैंने एक बड़ा आश्चरी देखा, क्या देखा नारत, क्यों परिशान हो रहे हो, पिता शेरी बात ही ऐसी है, मुझे उलजन में डाल दिया, मैंने देखा कि प्रत्वी लोग पर एक द्वार का पुरी है, जो समुद्र के बीचो बीच बसी हुई, सुर्ण द्वार का है, सोनी की बनी हुई, उसमें ये योगी पुरुस रहते हैं, क्रिशन नाम के, उन्होंने 16,108 रानिया रख रखी हैं, ब्रह्मा जी कहते हैं, तो इसमें आश्चरी क्या हो गया, अरे इस ब्रह्मान में तो ऐस ऐसे लोग हुई हैं, जिनके हजारा हजारा रानिया हुई हैं, एक राजा चित्र केतु थे, उनके एक करोर रानिया थी, तो ये कौन सी आश्चरी की बात है, अगर क्रिशन नाम के योगी पुरुस ने 16,108 रानिया रख रख की हैं, नारे जी ने कहा, नहीं पिता श्री, बात ये नहीं है, बात कुछ और है, क्या है, फिर नारत बोलो ना, पिता श्री मैंने छुपके छुपके देखा, कि वो 16,108 रानियों के साथ में, वो योगी कर्शन, 16,108 जगे प्रगट होता है, और एक ही समय में, और अलगरे मुद्राओं में, किसी रानियों के हाथ से भोजन कर रहा है, किसी रानियों के साथ में बैठा है, किसी रानियों को आलिंगन कर रहा है, किसी रानियों की बेनी गूत रहा है, किसी रानियों को फूल पकड़ा रहा है, अलगरे मुद्राओं में, एक समय में, 16,108 क्रशन बन के प्रगट होते ह मैंने ये बड़ा आश्चरिय देखा मैंने तो कानों से सुना भी नहीं ऐसा आश्चरिय आँखों से देखना तो दूर है तो ब्रह्माजी को थोड़ा सा चटका लगा कि क्या कह रहा है ओ नारद ऐसा कोई भी मेरे ब्रह्माण्ड का सबसे स्रेष्ट योगी अपने शरीर को और हाट जगे विवाजित कर सकता है यानि एक साथ नौ सरीर में प्रगट हो सकता है एक स्रेष्ट ग्रेट योगी, ग्रेट मिश्टिक लेकिन तुम कह रहे हैं ये बात तो कोई योगी पुरुष नहीं कर सकता स्रेष्ट नारायन ये कारिये कर सकता है तुमने तो मुझे भ्रह्म में डाल दिया क्या वो नारायन तो नहीं है लेकिन ठीक है मैं इसकी परिक्षा लूँगा मैं तुमारी बात सुनकर के ब्रहमित हो गया हूँ, मुझे खुद जाना पढ़ेगा और ब्रहमा जी दौरे का मा आए चतरमों की ब्रहमा ब्रहमांड के और दौरपाल को बोलेगी भाहिया दौर का धीषर के दर्शन करने आया हूँ जाकर बोलो कि तुमारे दर्शन कर तुमको मिलने के लिए ब्रहमा आया है मैं वो योगी पुरुष से मिलने आया हूँ मैं बात तो करूँ जरा कि वास्तों में बात क्या है मैंने दर्शन शब्द बोला लेकि दर्शन करने नहीं मिलने ही आये ब्रमा जी तो दर्शन सब्द को अटा दीजी द्वार पालने कहा कि ठीक है मैं जाकर कि द्वार कादीश को सूचना देता हूं कि आप मिलने आए हैं द्वार कादीश की जै हो क्या बात है प्रहरी भगवान आप से मिलने के लिए ब्रह्मा जी आए हैं दर्वा जी पे खड़े हैं कौन से ब्रह्मा हैं दास का अपराद क्षमा करें मैं ये तो पूछना भूल गया कि आप कौन से ब्रह्मा हैं जाओ पूछ कर आओ तो द्वारपाल ने आके ब्रह्मा जी को पूछा कि द्वार का धीश पूछ रहे हैं कि आप कौन से ब्रह्मा हैं तो ब्रह्मा जी को बड़ा गुसा आया क्रोधित हो गए क्या कौन से ब्रह्मा है क्या मेरे अलावा कोई और भी ब्रह्मा है अरे ये द्वारपालों की तो अकल ऐसी छोटी होती है ठीक है इधर आओ जा कर द्वार कादीश को बोलो कि सनत कुमार चत्र कुमारों की पिता श्री चत्र मुकी ब्रह्मा आए ठीक है द्वारपाल ने जाके बोला कि भगवान चत्र मुकी ब्रह्मा आए चत्र कुमारों की पिता श्री ओओ उन्हें सम्मानपूरों के अंदर लाओ भगवान का ब्योहार परम व्योहार है परमिश्वर है उनका व्योहार भी परम है वो उन्होंने व्योहार किया ब्रह्मा जी को अंदर बुलाया और खड़े हो गए अपने आसन से हाथ जोड़ करके आईए ब्रह्मा जी आसन ग्रहन कीजिए ब्रह्मा जी तो गुस्षे में थे कि आगे पूछा क्यों कि कौन से ब्रह्मा का कि नहीं मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा मैं आसन जब तक ग्रहन नहीं करूँगा जब तक मैं आसन तब तक ग्रहन नहीं करूँगा जब तक तुम मुझे यह नहीं बता दो कि तुमने द्वारपाल से क्यों पूछवाया कि कौन से ब्रह्मा आए क्या मेरे सिवा कोई और ब्रह्मा भी है भगवान स्री कृष्ण मुस्क्रा ऐसे ही मुस्काते हैं मुस्कराने लगे कहने लगे बस ब्रह्मा जी इतनी सी बात के लिए इतने गुस्ता कर रहे हो पूछ नहीं चाहते हो तो मैं अवश्च बतला दूँगा बहुत यस मैं पूछ नहीं चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कोई और भी ब्रह्मा है बड़ी बेश जिती करते हैं दूसरे की दर्वाजे पाये हो एक कि कौन से ब्रह्मा आए ठीक है ब्रह्मा जी मैं आपको अवश्च इसका जवाब दूँआ तो भगवान ने जो अपना योग हाथ फैलाया हवा में और दूसरे ब्रह्मा वाप्रगट होगे ये ब्रह्मा की दस मुख थे और अगले क्शन एक ब्रह्मा और प्रगट होगे जिनके सौ मुख थे ब्रह्मा को इशारा मिल गया अनम्तु ब्रह्मांडों के ब्रह्मा को इशारा मिल गया द्वार का पुरी महाने का ये दिब्भी लिला है मुर्ख कैसे समझेगा अवजारंती महा मुमूधा मुर्ख लोग कैसे समझेंगे इसको भगवान की दिब्भी लिला भगवान की भगवान ने निमंत्रित आमंत्रित किया आवान किया तो ब्रह्मा आने लगी तो वह सो मुखवाले ब्रह्मा आए और हजार मुखवाले ब्रह्मा आए और दसजार मुखवाले ब्रह्मा आए और एक लाख मुखवाले ब्रह्मा भी वहाँ आए और दस लाख मुखवाले भी ब्रह्मा वहाँ पर आए और भागत में शुक्दे गुष्वामी जी कह रहे हैं कि एक करोड मुख वाले ब्रह्मा भी वहाँ पर आके उपस्तित हुए और सभी ब्रह्मा अपने अपने पार्षदों के साथ हंसों के ऊपर बैठ कर आए और हंसों से उतर कर भगवान की अस्तुति कर रहे हैं शानंत ब्रह्मा को देखकर के यह चत्रमू की ब्रह्मा की हालत तो बेकार हो गई गबराव पन직ती और गुण गड़ान लगे और मूर्चित हुए मुर्चित हो गए भगवान सुजी कृष्ण की चलनों में गिर गए भगवान ने सभी अस्तुति की ब्रह्माओं को जाने का आदेश दिया कोई नहीं है इस समय ब्रह्माजी मूर्चित पड़े हैं चरणों में चत्रमुकी ब्रह्मा भगवान ने कहा ब्रह्माजी उठो ब्रह्माजी गोहुश आया और उठे हाथ जोड़े गड़ गड़ाते कापते हुए कि ये क्या ये जो मैंने अभी देखा ये बिभिन ब्रह्माज और हजार लाग करोड़ों मुकोवाले ये क्या सत्त है भगवान ये मेरी आखों का ब्रह्म है ये भी मुझे बतला दीजिए ये सत्त है ब्रह्मा ब्रह्मा जी ये सत्त है ये परम सत्त है ये भहती सरश्टी में बड़े बड़े ब्रह्माण है जापर मुझे ब्रह्माओं के आवशक्ता होती है सरश्टी करता चौरा सिला के योनियों को रचने वाला ब्रह्मा ये ब्रह्मांड जिसमें आप रह रहे हैं सबसे छोटा ब्रह्मांड है इसमें मुझे चत्रमों की ब्रह्मा की आवशकता पड़ती है तो आप हैं बाकी और भी ब्रह्मांड है जांके मुझे हजार मुक्वाला लाक मुक्वाला और दस लाक मुक्वाला और एक करोड मुख वाला भी ब्रह्मा चाहिए यह बिस्तार वाले ब्रह्मांड है तो आप इसमें इतना शोक मत करिये मैंने पुछवाया दुआरपाल से वो ठीक ही पुछवाया कि कौन से ब्रह्मा है क्या चत्र मुखी या सो मुखी या अजार मुखी तो आप इतने आग बवूला हो गए तो यह ब्रह्मा जी ने बहुत पश्चाताप किया गिड़ गड़ाए प्रार्थना की कि मुझे मेरा अपराज महान अपराज ख्षमा कर दो एक अपराज मैंने आपका जब किया था जब आप पांच वर्ष की अवस्ता में बच्ड़ों के बच्ड़े चराने जाती थे बन के अंदर ब्रिंदावन में तब मैं आपके बच्ड़े और गवालों को चुरा के ले गया था एक अपराज तो मैंने वो किया था और ये और एक महान अपराज कर बैठ हमें मुझे क्षमा कर दो और मुझे क्यों ब्रह्मा के पद पर बिठाया है वो रजोगुनी पद है मुझे तो कोई कही छोटे मोटे घर में या परत्वी लोग पर जनम दे दो ब्रज के अंदर जनम दे दो कुछ नीच परिवार में भी जनम दे दो मैं आपका भजन करूँगा मैं आपसे अलग हो गया हूँ मुझे ब्रह्मा का पद भी नहीं चाहिए भगवान तो सब की इच्छाएं पूर्ण करते हैं ऐसी ब्रह्मा जी की इच्छा पूर्ण की है उन्होंने वो अगली कथा आगे जाती है लेकिन भगवान ने कहा कि ये कलपादो विसरजामियम तो ये बार बार सर्ष्टी होती है प्रला होती है ब्रह्मिज होती है अनंत बैकुंट जगत है परमधाम मेरा धाम नेतद भास्यते सूरियों ने शजांको मैं इनमें नहीं हूँ मैं आलग हूँ इन से ये सब मेरी रचना है फिर भी मैं इससे अलग हूँ मैं सब प्राणी मात्र के इरदे में हूँ फिर भी मैं उनके अंदर नहीं हूँ परमात्मा सरुप से मेरे अंश, एक्स्पेंशन, पार्टली इंकार्निशन, विष्णू, क्षिरदक्षाई विष्णू सब प्राणी मात्र के इरदे में हैं, मैं फिर भी अलग हूँ मेरी योग शक्ति तो देख अर्जुन, मेरा योगम एश्वर्यम योग का एश्वर्ये तो देख अर्जुन अवजारंती माम मूढा, मानुसिं तनुम आश्वर्यतं, परम्भावम एजानंतो, मंभूत महेश्वर्यम ये मुर्ख लोग नहीं जानते, कि ये मेरा जो शरीर है ये लगता तो मनुष जैसा है, कि मैं मनुष जैसे शरीर में रहता हूँ जैसा शरीर मैं मनुष्य है मैंने मनुष्य को भी ऐसा शरीर दिया जो मेरा खुद का शरीर है फिर भी ये लोग मुझसे नफरत करते हैं मुझे नकारते हैं मुझे नहीं जाननी की कोशिश करते इतनी मूर्चा में जीवन जीते हैं आवजानंति माममूढा मानुसें तनुम आसिर्तम क्योंकि मैं मनुष्य जैसे शरीर में मैं भी रहता हूं परंभाव मेरी सुप्रीम कॉंशिएसनेस कोई है संसार में जिसकी भावना परंभावना हो सुप्रीम कॉंशिएसनेस या कॉंशिएसनेस लोग तो कॉंशिएसनेस में भी नहीं है अनकॉंशिएस जीवन जी रहे हैं मूर्चा में जीवन जी रहे हैं फिर सुप्रीम कॉंशिएसनेस कैसे हो सकते हैं सुपर कॉंशियस्नेस भी नहीं है सुपर कॉंशियस्नेस में भी परमात्मा विश्नु आते है शिर्दक्षाई विश्नु गर्बदक्षाई विश्नु माहा विश्नु ब्रह्मा जी ने अस्तुति की है भगवान की यच्चक्षूर एश सविता सकल ग्रहनम राजा समस्त सुर्मूरुतीर अशेश तेजव। यश्च आज्या ध्रमती संभित काल चक्रों गोविंदमादि पुर्शं तमाहाम भयामि। यह चक्षूर एश यह यूनिवर्सल भगवान का विराथ सरूप है। यह औरिजिनल सरूप नहीं है, मानुसम सरीर नहीं है। ब्यक्तिकत रूप नहीं है। यह यूनिवर्सल फाउव है भगवान की। क्योंकि इसके अंदर भी तो भगवान बिश्णू बैठे हैं। आपके आत्मा के अंदर भी परमात्मा है। यह भी भगवान का इच्छेत्र है। यह भी भगवान है। तब यूनिवर्स के अंदर भी भगवान है। यूनिवर्सल फॉर्म। बगवान कहती कि जो सूरिया है ये मेरा एक नेत्र है इस बिराक रूप के अंदर इस सूरिये के सामने सारे देवता लोग सुर्मूर्तीर अशेश देजाओ देवता लोग भी फीके पढ़ जाते हैं चंदर तारे सब फीके पढ़ जाते हैं ये सारे ग्रहे ब्रस्पती शनी बुद्ध मंगल इत्यादी सब ठीके पढ़ जाते हैं निश्टेज हो जाते हैं ये मेरा एक नेत्र मात्र है यूनिवर्सल फॉर्म में ऐसे अनंत यूनिवर्सल शरीर है भगवान के विराठ स्वरूप इनमा अनंत चक्षू है भगवान के भगवान के ब्रह्मा जी अस्तिति करते हैं कि हे गोविंद आपके ये विराठ स्वरूप के चक्षू सूर्य के सामने ही सारे देवता फीके पढ़ जाते हैं सारे घ्रै नक्षत्र फीके पढ़ जाते हैं यचक्षूर एस सविता सकल ग्रह्मम राजा समस्त सारे राजा ब्रह्मा अंडोगी सब फी के पड़ जाते हैं राजा समस्त सुरमूर्तीर अशेश्टेजव यश्याज्या भ्रह्मती संबृत काल चक्रो और इसमें वास कर रहे हैं भवान विश्व के आग्या से सारा काल चक्र घूम रहा है सारा यूनिवर्स घूम रहा है सुचारू रूप से हम जिन्दा है हमारा प्लानेट जिन्दा है उनकी इच्छा से संबृत सर्वेंट की तरह कारिय कर रहा है सारा प्रह्मान अपनी इस्थिती में रह करके यचक्षोर एस सविता सकल ग्रेनम राजा समस्त सुर मूरतीर अशेश ते जाओ यश आग्या भ्रमती संबृत कला चक्रो गोविंद माधि पुर्षम तम आहाम भयामि हे गोवि हम आपके अस्तुती करते हैं आपको बसते हैं ब्रह्मा कह रहे हैं परंभावम अजारं तो नहीं जानते मेरी सुप्रीम कॉंशिसनेस को मेरी परंभावना को ये मूर्ख लोग ये मूर्चित लोग ये अग्यानी लोग नहीं जानते हैं कि मैं कौन हूँ मैं भी मनुश्य जैसे शरीर में रहता हूँ दो ही सुन्दर मेरे हाथ हैं दो पैर हैं दो नेत्र हैं सीच पर मूर्ख अठे हाथों में मुर्ली है जिसे मैक्सिकन लोग मुर्ली बजाते हैं और भी अनेक मुर्ली बजाते हैं उनके आख में भी मुर्ली है उनके भी हातों में दस उंगलिया हैं सेम डिक्टो कौपी मनुष्ट का शरीर है उनका अपनी शरीर के जैसा ही ये मनुष्ट को शरीर दिया खुश हो करके ये चौरा सिलाख यौनियों में हो करके निकल रहे हैं अब इनको एक मेरा जैसा शरीर में प्रदान करूँ तो मुर्क लोग इस बात को नहीं पैचानते हैं और कहते हैं कि अरे ये कोई राजा के पुत्र होगा या कोई योगी पुरुष होगा हम क्यों पूजा करें हम क्यों उनका नाम जब करें आये चले गए कितने आये हैं कितने चले गए राम हुआ लच्वन हुआ कृष्ण हुआ बर्राम यह समरायाओं के बेटे रहे होंगे यह कोई मान पुरुष रहे होंगे अच्छे काम किये होंगे यह बगवान कृष्ण के वाक्यों को मूर्ख लोग नहीं जानते कि बगवान क्या कह रहे हैं और बहुत से कहेंगे कि नहीं वो निराकार है बहुत से नहीं तुम निराकार का बजन करो तुम देवताओं का बजन पूजन करो वो मना नहीं कर रहे तुम बूत पेतों का पूजन करो भगवान बना नहीं कर रहे लिए भगवान के वानी को भी तल्वार लेके काट देने वाले मूर खलो तैयार है फिर कहते हैं कि हमने गीता पर भाश लिखा है गीता की हमने कॉमेंटरी दी है हम फिलोस्पर है हम डिग्री ओल्डर है कितने खिताब हमने जीते हैं हम विद्वाने शास्त्रार्त शास्त्रों के हम इलाइट एंड है प्रकाश्मान हो गए है हज्जारोला को हमारे शिष्षे अब हम गीता पे कॉमेंट्री लिखेंगे गुरुजी की कॉमेंट्री जूटे गुरुओं की आडंबरियों की मूर्कों की मूर्चितों की ऐसे लोगों की वैक्षाओं की वैल्यू नहीं बल्कि पॉर्जन हो गीता के अंदर ठवाने कितने सरलिर्दे से सभी बात कही है हम सब से अर्जुन के मैत्यम से कि मूर्चित लोग मेरी परम भावना को नहीं पहचानते मैं परमेश्वर हूँ परम भावना परमेश्वर के पास होती है और परमेश्वर से मिलना है तो उस भक्त को भी शुद्दतम भावना पर जाना पड़ता है तब कहीं मिल पाता है परम धाम में जाने वाले की भावना भी परम होनी चाहिए इतना उंचा लेबल होना चाहिए तब वहां पहुँच पाता है बगवान के इस्तान को तो कोई नहीं नहीं ले सकता है लिए बगवान के चरणों में तो बैठ सकता है बगवान को आलिंगन तो कर सकता है बगवान से बारतालब तो कर सकता है बगवान को जल अर्पन तो कर सकता है कर सकता है लिए मूर्चित लोग कैसे करेंगे वो तो जानते ही नहीं अपने आपको भी कि हम कौन है अपने आपको जान जाएं तुझे शैतन मा पुरुजीन कहा कि जीवरो स्वरूप है नित कृष्ण दास इस जीव का स्वरूप नित कृष्ण का दास बने रहने में है इसका ये असली स्वरूप है और हम देखते हैं अपने रूप को सीशे में कि हम ये हैं बड़े रूप वान हैं ऐसे हमारी मूचे हैं ऐसी दाडिया हैं चोड़े कान हैं ये रूप नहीं है आपका आप सोचें कि मेरा हमारा रूप है नहीं ये तो शरीर का रूप है आप शरीर नहीं है आप आत्मा है आपका स्वरूप तो सच्चिदारंद है और सदेव कृषन का दास बना रहना आपका स्वरूप है इससे अन्यता नहीं फिर बड़ी-बड़ी डिग्रिया लो फिलोसपर बनो या मनो वैज्ञानी बनो इससे भगवान समझ में नहीं आते नहीं उनके शास्त्रों पर सरद्दा होनी चाहिए उनकी वानी में सरद्दा होनी चाहिए ये बागुद गीता ऐज इट इस पांच जार तीन सो अर्श पहले बगवान की मुखारविन से निकली वो आज चली आ रही है ये इस लोग जैसे थे वैसे के वैसे हैं एक शब्द भी इदर से उदर हो नहीं सकता करक्षन क्योंकि ये कंठस्त है हज्जारों लाखों बगवान की भक्तों की कंठस्त है इसमें चेंज़ें नहीं कर सकता कोई गड़बर नहीं कर सकता बदमाशान में ये एजिटी जै बगवान की वानी है बगवान कह रहें कि अवज्ञानन्ती मामपूढा मानुसिम्तनूम् आशिर्तम परंभावन अज्ञानन्तो ममभूत महेश्वर함 मेरा ये श्री विग्र है शरीर जिसमें मैं द्वापर में भी था ये महा इश्वर का शरीर है ये भौत इक शरीर नहीं है, बगवायन स्री कृष्ण ये शोधा के आगन में थे, ये द्वार का दीश थे, तो उनका शरीर हमारा जैसा नहीं था, लगता तो हमारा जैसा था, मनुश्य का शरीर जैसा, लेएं उनकी, उनका शरीव ग्रह हमेशा spiritual होता है आध्यात्मिक होता है इसलिए वो सदेव 16 वर्ष के ही अवस्था में नजर आते थे द्वार का धीश बन करके 125 वर्ष तक रहे बाल लिलाएं भी करी वो शरीर के अंदर तो बड़े qualities ये गुण है वो तो किसी भी रूप में रूप बना ले हो शरीर आध्यात्मिक शरीर हो spiritual body है पस blood bonds का नहीं है लिए लगता है ऐसा है कि हमारे जैसा ही है नंदेवकी के पुत्र बने नंद के घर पलते हैं वेदों के रिशियों ने कृष्णा बताए है वो ही शाम सुन्दर का नहीं आख कहाए गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै हे बागे भी हारी नंदलाल तेरी जै जै गोविंद तेरी जै जै गोपाल तेरी जै जै अव्यानन्ती माम मूढा मानुषिम तनुमासृतम परंभावम अजानन्तो महमभूत महेश्वरम इस प्रकार से भगवान नी अरजन को कहा कि ये मुर्चित लो मुझे नहीं पहचानते क्योंकि मैं इनके जैसे इस शरीर में मनुष्य जैसे शरीर में ही रहता हूँ मेरा शरीर मेरा औरिजिनल रूप गौले का है और मनुष्य का शरीर है ये भगवान का इस्प्रीच्वल शरीर है और परम रूपवान है उनके रूप से किसी का रूप नहीं मिलता है उनके नेत्रों से किसी के नेत्र नहीं मिलते है उनके रंग से भी किसी का रंग उनके शरीर के अंग प्रतंग और रंग ये बड़े अदूद है इसलिए उनको यहां भी द्वापर में भी जो कोई भी देखता था वो मोहित हो जाता था उनकी तरुब भक्ती भावना से इर्शा जलन से देखते थे उनके विरोधी हो जाते थे जरासंद, शिशुपाल, दंत्वक्र, कंस, इत्यारे जिन्होंने उनके रूप के दर्शन की हैं वो बड़े भाविशा लिया उनका जनम सफल हो गया वो उनके धाम किवासी बन गए चाहे वो युदिश्टिर महराज हो यहां तक भी दुर्योधन का भी कल्यान हो गया वो भी भगवान की धाम को चला गया